Adelaide Strikers versus Brisbane Heat. दोस्तों ये जो मैच खेला जाएगा इन दोनों टीमों के बीच में, ऐसे कौन से बल्लेबाज हैं जो इस मैच में जो अपनी छाप होगी ना उसे छोड़ के जाएंगे, मतलब सबसे ज्यादा रन बनाएंगे, और कौन से ऐसे गेंदबाज हैं जो आज ना सब पे पड़ेंगे भारी, मतलब सबसे ज्यादा विकेट निकालेंगे। सोचो अगर हमें इसका पता चल जाएगा अच्छा वो रन मारेगा वो निकालेगा विकेट, तो जो फंटास्टिक क्रिकेट की विनिंग टीम है उसे बनाने में आसानी होगी। आसानी होगी ना, तो फिकर नॉट, पूरी वीडियो देख ले। आज की वीडियो में हम यही जानने वाले हैं। इसके अलावा मैं आपको ना एक ड्रीम इलेवन की जबरदस्त टीम बनाकर दूंगा भी। दोस्तों ये जो मैच है ना Adelaide Oval Adelaide में खेला जाएगा, तो यहाँ की पिच का बिहेवियर क्या होगा, कंडीशन क्या होगी, कितना स्कोर बनेगा, क्या वो चेंज होगा या डिफेंड होगा, और यहाँ के मैदान पे कौन सी टीम बढ़िया परफॉर्मेंस करेगी, जो मैच होगा उसे अपने नाम पे करेगी, ये भी जानेंगे। तो वीडियो इंपॉर्टेंट है ना, तो जब इंपॉर्टेंट वीडियो होती है तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप भी ऐसा करो ना, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर डालो, क्योंकि मैं कोई हीरो या सेलिब्रिटी नहीं हूँ, आपके बीच का रहने वाला आपका अपना भाई हूँ, तो अपने भाई का सपोर्ट आपको ही करना पड़ेगा, कोई बाहर से नहीं आएगा। और करना क्या है, कुछ भी नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब करना, इतना तो कर ही सकते हैं ना। और अगर आपको सभी मैचों में फायदे में रहना है तो मेरा Telegram भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि जिन लोगों ने ज्वाइन किया वो तो बहुत ही फायदे में है, तो आप पीछे क्यों हो, आप भी ज्वाइन करो, फायदा उठाओ। बस एक चीज का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ज्यादा नकली Telegram चैनल बना लिया, इसलिए इधर उधर और कहीं से ज्वाइन करने की जरूरत नहीं है। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। अब जानते हैं इसमें से कौन चलेगा और कौन फिस्ची साबित होगा, मतलब फ्लॉप हो जाएगा। लेकिन उससे पहले थोड़ा सा ना पिच का बिहेवियर एंड कंडीशन भी तो जान लेते हैं, और रिकॉर्ड जो होता है वो तो जानना जरूरी होता है। तो चलो सारी चीजों को जानते हैं और समझते हैं। तो Adelaide Oval Adelaide में अभी तक टी ट्वेंटी डोमेस्टिक के 67 मैच खेले गए, जिसमें से टारगेट डिफेंड हुआ 40 मैच में, टारगेट चेज हुआ 27 मैच में। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो ज्यादा मैचों में क्या होता है, टारगेट डिफेंड होता है। एवरेज स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 172, 172 रन, मतलब यहाँ के मैदान पे जो मैच होता है ना वो थोड़ा सा हाई स्कोरिंग होता है। तो ऐसे में ना ज्यादातर अपने बल्लेबाजों को रखना होता है, और गेंदबाज भी तो चाहिए होते हैं ना, तो कौन से गेंदबाज को रखेंगे और कौन से बल्लेबाज को रखेंगे वो आगे जानेंगे। टारगेट चेज की बात करें तो 166, 166 के नीचे स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट चेज हो सकता है। टारगेट डिफेंड की बात करें तो 180, 180 प्लस स्कोर बनेगा तो 10 मैच में से 8 मैच में टारगेट डिफेंड हो सकता है। 166 से 180 के बीच में स्कोर होगा तो आप समझ जाना जो मामला है ना ये तो बराबरी का आ गया, चेज भी हो सकता है और डिफेंड भी हो सकता है। इस मैदान का जो हाईएस्ट स्कोर है फर्स्ट इनिंग का 232 रन, जो कि सिडनी थंडर के नाम पर है। लोवेस्ट स्कोर यहाँ पे फर्स्ट इनिंग का 87 ऑल आउट, जो कि एडिलेड स्ट्राइकर्स के नाम पर है। स्कोरिंग पैटर्न की बात करें तो 150 के नीचे फर्स्ट इनिंग में 16 बार स्कोर बन चुका है। 150 से एक के बीच में फर्स्ट इनिंग में 18 बार स्कोर बन चुका है। 170 से 189 के बीच में फर्स्ट इनिंग में 24 टाइम स्कोर बन चुका है। 190 या इससे ज्यादा फर्स्ट इनिंग में 9 टाइम स्कोर बना है। स्कोरिंग पैटर्न देखने के बाद तो ये लग रहा है कि यहाँ पे कभी जो मैच होता है लो स्कोरिंग होता है, कभी मीडियम स्कोरिंग होता है, कभी हाई स्कोरिंग होता है। तो इसका क्या चक्कर है? इसका चक्कर भाई साहब ये है कि यहाँ का जो सरफेस है ना वो ग्रोस है। शुरू में जो तेज गेंदबाज होते हैं ना, जो उनकी बॉल होती है लहराती है, स्विंग करती है, तो जो टीम यहाँ पे पहले बल्लेबाजी करने आती है अगर शुरू में स्विंग होती है उसको झेल नहीं पाती तो वो जो मैच होता है लो स्कोरिंग हो जाता है। इसलिए अपनी फैंटेसी क्रिकेट की टीम में उन बल्लेबाजों को रखें जो स्विंग के सामने ना थोड़ा सा बढ़िया बल्लेबाजी करते हैं, और जो टीम यहाँ पे झेल लेती है स्विंग को वो मतलब 4-5 ओवर संभाल लेती है, क्योंकि यहाँ के जो कंडीशन है वो बैटिंग कंडीशन है, आगे थोड़ा सा बल्लेबाजी के लिए बढ़िया हो जाता है तो वो जो मैच है मीडियम स्कोरिंग या फिर हाई स्कोरिंग मैच हो जाता है। तो मतलब जो मिडिल ऑर्डर के बल्लेबाज हैं उनको अपनी टीम में ज़्यादा रखें, जो शुरुआत के बल्लेबाज है उनको थोड़ा सा कम रखें। अगर रखें तो उन बल्लेबाजों को रखें जो सीम के सामने बढ़िया बल्लेबाजी करते हैं। बाकी जो तेज गेंदबाज न्यू बॉल से गेंदबाजी करते हैं ना और जो सीम करवाते हैं उन तेज गेंदबाजों को अपनी टीम में रखना है। बाकी अगर हम यहाँ की बाउंड्री लेंथ की बात करें तो 62 मीटर से 80 मीटर की मतलब एक साइड की जो बाउंड्री है वो काफी ज्यादा बड़ी है। तो जो चालाक स्पिनर्स है ना उनको भी अपनी टीम में रखें, क्योंकि वो इस चीज का बड़ी बाउंड्री का ना फायदा उठा के विकेट निकालते हैं। तो कौन से चालाक स्पिनर्स हैं, तो ऐसा करते हैं ना एक एक प्लेयर्स के बारे में जानते हैं, तब आपको ज्यादा अच्छे से समझ में भी आएगा और ज्यादा मजा भी आएगा। तो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर मैथ्यू शॉर्ट की, जिन्होंने आखिरी के दस मैच में तीन सौ उन्यासी रन बनाए, काफी गजब का ऑलराउंडर है। मुझे लगता है आज के मैच में ना ये आपको तीस चालीस या पचास रन बना के देंगे। इसके अलावा एक दो विकेट निकालेंगे कौन, मैथ्यू शॉर्ट। तो आपको ना इनको अपनी टीम में रखना चाहिए, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर देना चाहिए। एलेक्स कैरी की बात करें, अगर ये खेलेंगे तो ये भी आज के मैच में ना तीस चालीस की पारी खेलेंगे, हालांकि बहुत लंबी ना खेलेंगे लेकिन पच्चीस तीस या चालीस मार देंगे। तो एलेक्स कैरी को भी आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे क्रिस लिन की बात करें, जिन्होंने आखिरी के दस मैच में तीन सौ चौरानबे रन बनाए, कौन, क्रिस लिन। और मुझे लगता है आज के मैच में ना ये बढ़िया पारी खेलेंगे, दमदार पारी खेलेंगे पचास साठ रनों की, तो इनको भी ना आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। एडम होज की बात करें तो I think Adam होज आज के मैच में ना चलेंगे, फ्लॉप हो जाएंगे, तो एडम होज से ना आप थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। अगर ट्रेविस हेड खेलेंगे आज के मैच में तो ट्रेविस हेड भी ना बढ़िया बल्लेबाजी कर सकते हैं, तीस चालीस रनों की पारी खेल सकते हैं। कौन, ट्रेविस हेड। अगर ये खेलेंगे तो इनको भी आपको अपनी टीम में रखना है। अगर इनकी जगह पे जेमी पेरेसन खेलते हैं, मतलब ट्रेविस हेड नहीं खेलते, नहीं अवेलेबल रहते, तो जेमी पेरेसन की बात करें, आखिरी के दस मैच में दो सौ छत्तीस रन बना चुके हैं। और दोस्तों जो मतलब ब्रिस्बेन हीट की टीम है ना इनको काफी ज्यादा पसंद है, दो सौ अट्ठानवे, दो सौ अट्ठानबे रन ब्रिस्बेन हीट के सामने ठोक चुके हैं। और मुझे लगता है ये खेलेंगे फिर भी आज के मैच रिकॉर्ड अच्छा है, लेकिन आज के मैच में ना चलेंगे, पांच दस बना के पवेलियन लौट जाएंगे, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। मैथ्यू केली की बात करें, अगर ये प्लेइंग इलेवन में होंगे तो ये भी ना चलेंगे, फ्लॉप हो जाएंगे, तो मैथ्यू केली से भी ना आप थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। और अगर हम यहाँ पे बेन मेनांती की बात करें तो बेन मेनांती आज के मैच में ना थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, विकेट एक आता मिल सकता है लेकिन थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, तो बेन मेनांती से ना आप थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। कैमरून बॉयज की बात करें तो इनकी भी वही कहानी होगी, विकेट एक आता मिल सकता है लेकिन थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, तो आप ना इनसे भी थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। बाकी हेनरी थॉर्टन की बात करें, जिन्होंने आखिरी के आठ मैच में सोलह विकेट चटकाए और मुझे लगता है आज के भी मैच में ना एक दो या तीन विकेट निकाल सकते हैं। कौन, हेनरी थॉर्टन। इसके अलावा इनको रन पड़ सकता है, थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, लेकिन आपको ये ना विकेट निकाल के देंगे, तो आपको ना इनको अपनी टीम में रखना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे वेस अगर की बात करें, जिन्होंने आखिरी के नौ मैच में तेरह विकेट चटकाए और इनको भी ना जो ब्रिस्बेन हीट की टीम है काफी ज्यादा पसंद है, ब्रिस्बेन हीट के सामने तेरह विकेट चटका चुके हैं और मुझे लगता है आज के मैच में ना वेस अगर भी बढ़िया गेंदबाजी करेंगे, एक या दो विकेट निकालेंगे, इसके अलावा किफायती भी रहेंगे, तो आपको ना वेस अगर को भी आपको अपनी टीम में रखना चाहिए। पीटर सिडल की बात करें, पीटर सिडल को जो ब्रिस्बेन हीट की टीम है काफी ज्यादा पसंद है, चौदह विकेट निकाल चुके हैं। मुझे लगता है आज के मैच में इनको बस एक आधा विकेट मिलेगा, इसके साथ किफायती भी रहेंगे, तो आप चाहें तो इनको रख भी सकते हैं या फिर नहीं भी रख सकते। अगर हम यहाँ पे जोस ब्राउन की बात करें तो जोस ब्राउन आज के मैच में तीस चालीस की ताबड़तोड़ पारी खेल सकते हैं, तो जोस ब्राउन को आपको अपनी टीम में रखना है।
उस्मान ख्वाजा की बात करें तो मुझे लगता है उस्मान ख्वाजा भी आज के मैच में ना बढ़िया बल्लेबाजी करेंगे, पचास साठ रनों की पारी खेल सकते हैं। कौन? उस्मान ख्वाजा। तो आपको ना इनको अपनी टीम में रखना चाहिए, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर देना चाहिए। अगर हम यहाँ पे मैट रेंसो की बात करें, इनको ना जो एडलीड की टीम है काफी ज्यादा पसंद है, दो सौ तिरपन रन बना चुके हैं किसके? एडलीड स्ट्राइकर्स के सामने। लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में जो मैट रेंसो होंगे ना ये नहीं चलेंगे, थोड़ा सा फ्लॉप हो जाएंगे, तो आप ना मैट रेंसो से थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। बाकी अगर हम यहाँ पे मानस लबुचेंज की बात करें तो मुझे लगता है मानस लबुचेंज ना आज के मैच में पच्चीस तीस रनों की पारी खेलने वाले, या पचास साठ भी मार सकते हैं, मतलब पच्चीस तीस तो पक्का है, चालीस पचास बीस के साथ मार सकते हैं। तो आप इनको अपनी टीम में रख सकते हैं, हो सके तो कैप्टन एंड वाइस कैप्टन भी कर सकते हैं। मैक्स बेरियंट की बात करें तो I think max Bryant आज के मैच में ना चलेंगे, फ्लॉप हो जाएंगे, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। रोस वाइटली की बात करें तो I think इनकी भी कहानी वही होगी, नहीं चलेंगे, फ्लॉप हो जाएंगे, तो आप ना इनसे भी थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। जैवियर ब्लाटेट की बात करें तो इनको एक आधा विकेट मिल सकता है, लेकिन इसके साथ ना काफी ज्यादा महंगे साबित होंगे। कौन? जेवियर ब्राडलेट, तो आप ना इनसे थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। बाकी माइकल नेसर की बात करें, जिन्होंने आखिरी के नौ मैच में तेरह विकेट चटकाए और जो एडलीड स्ट्राइकर्स की टीम है ना इनको काफी ज्यादा पसंद है, चौदह विकेट चटका चुके हैं किसके? एडलीड स्ट्राइकर्स के सामने। और मुझे लगता है आज के मैच में ना ये बढ़िया गेंदबाजी करेंगे। कौन? माइकल नेसर, किफायती रहेंगे, दो तीन विकेट निकालेंगे, तो आपको ना इनको अपनी टीम में रखना चाहिए। बाकी अगर हम यहाँ पे मैथ्यू कुहनेमन की बात करें तो I think Matthew Kuhnemann एक आधा विकेट मिल जाएगा, लेकिन थोड़ा सा महंगे साबित होंगे, तो आप ना इनसे भी थोड़ा सा बच के रह सकते हैं। बाकी स्पेंसर जॉनसन की बात करें, पिछला मैच खेला था, जबरदस्त गेंदबाजी करी थी, विकेट नहीं मिला था, लेकिन मुझे लगता है आज के मैच में विकेट भी मिलेगा और किफायती भी रहेंगे। कौन? स्पॉन्सर जॉनसन, तो स्पॉन्सर जॉनसन को ना आपको अपनी टीम में रखना है। बाकी अगर यहाँ पे मार्क स्टीक की प्लेइंग इलेवन में होंगे, जिन्होंने आखिरी के नौ मैच में ग्यारह विकेट चटकाए और जो एडलीड की टीम है ना इनको भी पसंद है, अगर ये खेलेंगे तो महंगे साबित जरूर हो सकते हैं, लेकिन दो तीन विकेट निकाल सकते हैं। अगर ये खेलेंगे तो इनको आपको अपनी टीम में रखना है। तो भाई लोग हमने ना यहाँ पे सभी प्लेयर्स के बारे में जान लिया, किन की परफॉर्मेंस अच्छी हो सकती है और कौन हो सकता है फ्लॉप। तो उम्मीद है ना आपको इस वीडियो से काफी ज्यादा हेल्प मिलेगी फैंटेसी क्रिकेट की टीम बनाने में। बाकी अगर आप मेरी टीम का इंतजार कर रहे हैं तो भाई साहब ये रही मेरी टीम। ये जो मैंने टीम बनाई है ना बहुत ही ज्यादा एनालिसिस करने के बाद बनाई। होता क्या है कि वो सारी एनालिसिस मैं ना वीडियो में भी कर सकता हूँ, लेकिन वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, आप बोर हो जाओगे, मैं थक जाऊंगा, इसलिए सारी एनालिसिस पहले कर ली, बस आपके लिए परफेक्ट टीम बनाकर दे दी। बाकी अगर आपको इस मैच की दो तीन टीम चाहिए तो आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पे Telegram की लिंक मिलेगी, मेरा Telegram ज्वाइन कर लेना। मैच स्टार्ट होने के बीस पच्चीस मिनट पहले आपको इस मैच की ना दो तीन टीम मिल जाएगी, कहां पर? मेरे Telegram पे, तो उसे जरूर ज्वाइन करें। बस एक चीज का ध्यान देना है, फेक से बचना है, क्योंकि मेरे नाम पे ना बहुत ज्यादा नकली Telegram चैनल बना लेगा, इसलिए इधर उधर और किसी Telegram ज्वाइन नहीं करना। जो लिंक मिलेगा डिस्क्रिप्शन में, बस वहीं से ज्वाइन करें। तो आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया कर दो सब्सक्राइब। मिलते हैं अगली वीडियो में अगले मैच की प्रेडिक्शन के साथ, तब तक के लिए गॉड ब्लेस you.